Coal mines regulation chapter ten, chapter ten mine workings. Mine working के अंतर्गत manual open cast working के बारे में बताया गया है रेगुलेशन नंबर 105 में। क्या क्या प्रोविजंस हैं, क्या क्या सावधानियाँ उसमें रखनी है, ये सारी बातें हम देखते हैं मेरे अपने YouTube channel mining classroom with Tulsidas Vishwakarma में आज का वीडियो। प्रत्येक manual open cast working को चलाने के लिए आगे बताए गए सावधानियाँ रखी जाएंगी। पहला पॉइंट, प्रत्येक एलुवियल साइल, एलुवियल साइल कसारी मिट्टी या नरम मिट्टी, मोरम बारीक मिट्टी और पत्थर का मिश्रण, ग्रेवल बजरी या रेता या कंकड़ रोड़ी, क्ले मिट्टी या अन्य डेब्रिस या मलबे के ढेर या उनके जैसे प्रकृति या स्वभाव वाले ग्राउंड पर या स्थान पर ए पॉइंट उनकी साइड की ढलान को सुरक्षित कोण जो हॉरिजॉन्टल से नापने पर 45 डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए या कोई अन्य कोई सुरक्षित एंगल जो कि रीजनल इंस्पेक्टर अपने लिखित आदेश में कुछ शर्तों के साथ बताया, बताएंगे या बताया गया हो, उससे अधिक नहीं होगा। बी पॉइंट, वर्किंग की साइड की बेंच या वर्किंग की साइड को बेंच बनाकर रखा जाएगा, बेंच के शेप में बनाकर रखा जाएगा और ऐसी सभी बेंचों की ऊंचाई डेढ़ मीटर से अधिक नहीं होगी, 1.5 मीटर से अधिक नहीं होगी और ऐसी सभी बेंचों की चौड़ाई ऊंचाई से कम नहीं होगी। परंतु अगर रीजनल इंस्पेक्टर को ऐसा लगता है कि उपरोक्त प्रावधानों का पालन करना किसी विशेष स्थान पर किसी विशेष परिस्थिति के कारण व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है, तो वे अपने लिखित आदेश के द्वारा कुछ शर्तों के साथ ऐसा करने की छूट दे सकते हैं।
दूसरा पॉइंट, जहाँ पर भी किसी नाप जोख के लिए मेजरमेंट पिलर छोड़ना हो या मेजरिंग पिलर छोड़ना हो तो ऐसे पिलर की ऊंचाई 2.5 मीटर या 2.5 मीटर से अधिक नहीं रहेगी। और अगर ऐसे पिलर की हाइट अगर 1.25 से 1.25 मीटर से अधिक हो जाती है, अधिक होने पर उसके जो बेस का साइज, बेस का जो डायमीटर है 1.5 मीटर से कम नहीं होगा। तीसरी बात, तीसरा पॉइंट, कोयले की स्थिति में, कोयले की बेंच होने पर या स्थिति में उसको सुरक्षित या सुरक्षित स्लोप एंगल पर रखा जाएगा और ऐसा स्लोप का एंगल सुरक्षित कोण हॉरिजॉन्टल से नापने पर 45 डिग्री 45 डिग्री से अधिक नहीं होना हो, होना चाहिए। तथा ऐसी बेंच की ऊंचाई तीन मीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। तथा उसी बेंच की चौड़ाई ऊंचाई से कम नहीं होना चाहिए। परंतु अगर चीफ इंस्पेक्टर को ऐसा लगता है कि किसी विशेष स्थान पर विशेष परिस्थिति के कारण उपरोक्त प्रावधान का पालन कर पाना व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है तो वे अपने लिखित आदेश के द्वारा कुछ शर्तों के को पालन करने के लगा लगाकर उस आपको प्रावधान को मानने से छूट दे सकते हैं। चौथा पॉइंट, किसी हार्ड रॉक या कड़क पत्थर और या कोई ठोस कॉम्पैक्ट ग्राउंड पर किसी प्रॉस्पेक्टिव ट्रेंच या खोजी नाली या पिट या कोई कुआँ की खुदाई वाले स्थान पर उनकी साइड को सुरक्षित स्लोप बनाकर रखा जाएगा या बेंच बनाकर रखा जाएगा ताकि उनके साइड का फाल होने का या साइड को खसकने का या लुढ़कने का खतरा ना हो।
परंतु किसी भी बेंच की हाइट छः मीटर से अधिक नहीं होगी। पांचवा पॉइंट, किसी भी बेंच में उसके किनारे से तीन मीटर के भीतर कोई पेड़, ट्री, झाड़ी या लूज पत्थर या ढीले पत्थर, लूज स्टोन, मलबा या कोई अन्य सामग्री जिससे लुढ़क कर गिरने का खतरा हो सके, उसे वहाँ पर नहीं रहने दिया जाएगा या वहाँ से उसे हटा लिया जाएगा। छठवां पॉइंट, किसी भी व्यक्ति किसी भी फेस या साइड को अंडरकट नहीं करेगा और ना ही उसे ऐसा करने की अनुमति दी जाएगी, ताकि कोई ओवरहैंग ना बन जाए और उससे कोई खतरा हो जाए। तो ये हुआ आज manual open cast mine working के बारे में कुछ प्रावधान या कुछ गाइडलाइंस। वीडियो हमारा ख़त्म हो गया है। आपको अच्छा लगा हो तो like, share, subscribe, advice, comment जरूर करें। Thank you very much.